गुरुवार की एहले सुबर चद्रो इपाई मुख्यमार्गस से चुनला मोर के पास जो वाहनों के बीच आमने सामने हुई जब अज़स डखर के कारण वाहनों में भीसन आग लग गई जिसमें एक चाले की मौत जलने से हो गई जिसकी पहचान बिहार के खगड़िय जिला के नया काउन निवासे डबलो सिंग के रूप में हुई है घटना सुबा करीब पांच बजे की बताई जा रही है घटना की सुचना मिलने के बाद मौके पर पहुची चगई पुलेस वाफाय ब्रिकेट कर्मियों के द्वारा बहुत ही मुश्किल से वाहनों में लगी आग पर काबू पाया गया हाला कि जब तक आग पर काबू पाया गया तब तक साबू लोडेट एक ट्रक जलकर पूरी तरह खाख हो चुकी थी मैं दूसरी मक्का लोडेट ट्रक का मात्र कुछी हिस्सा बच पाया कि भाइबर कि दो कि अधिящ जब दो उन्ट को जूसरी एक ट्रक का लोडेट प्रम में आगे भाट आगे योड्या का आगा हुड़ खाया थिकलित देल। कि आटके उन्माग के बाला ड्रायवर उसी मुझा लगया संधित अंतरे माहें वोग जल लगया हुड़ तु प्रत्यों से दर्जियों के अनुसार दोनों ट्रक के बीच आमने सामने जबर्चस तरीके से टक्कर हुई थी जिसे दोनों ट्रक में भयांकर रूप से आग लग गई ज़नकारी के अनुसार चतिसगर से सामन लोड़ेट एक ट्रक बिहार जा रहा था वहीं दूसरी दर्फ मक्का लोड़ेट ट्रक था और वह बिहार के खगड़िया से जारकन आ रहा था इसी दौरान जमुई और ग्रीडी के सेमावर्टी गाउं जमहरा गाउं में दोनों ट्रकों के बीट बज़र टकर हो गई और आग लगने से एक चालकी मौथ हो गई इस आरान घटना की जनकारी मिलने के बाद जमुई के चकाई थाना पुलेस की घटना स्टल पहुची और मामले की जाच में जुट गई